ये कैसी घरी आई है, मिलन है, जुदाई है हम सब जानते हैं कि बेटिया पराईधन होती है और एक न एक दिन माबाप का घर छोड़ जाती है लेकिन बेटियां ही नहीं साहब, बेटे भी घर छोड़ जाते हैं घर की याद आती है लेकिन पिल्कुल ठीक है कहते हैं सौ सौ क्वाइस रखने वाले बस कुछ नहीं चाहिए कहते हैं पैसे कमानी की जरूरत में वो घर से अजनबी बन जाते हैं बेटे भी घर छोड़ जाते हैं दोस्तो मैं रंधिर कमाल आगे की आप बीती सुनाता हो बना बनाया खाने वाले अब खाना खुद बनाते हैं मा बहन बीबी का बनाया अब वो कहां खा पाते हैं कभी ठके हारे भूखे भी सोजाते हैं बेटे भी घर छोड़ जाते हैं मुहले की गलियां जाने पहचाने रास्ते जहां दोड़ा करते थे अपनों के वास्ते माबाप यार दोस्त सब पीछे छूट जाते हैं तनहाई में करके याद आसु भाते हैं बेटे भी घर छोड़ जाते हैं जो तकिये के बीना कहीं भी सोने से कतराते थे आकर कोई देखे तो वो कहीं भी अब सो जाते हैं खाने में सौस औ नख़रे वाले अब कुछ भी खालेते हैं अपने रूम में किसी को भी नहीं आने देने वाले अब एक विस्तर पे सबके साथ एड़जस्ट हो जाते हैं बेटे भी घर छोड़ जाते हैं नई नवेली दुलहन, जान से प्यारे भाई बहन, छोटे प्यारे बच्चे, दादा दादी, पापा माई, सब छुरा देती हैं सहब, ये रोटी और कमाई, मत पूछो इसका धर्द, वो कैसे छुपा पाते हैं, बेटिया ही नहीं सहब, बेटे भी घर छोड़ जाते हैं मित्रो, मैं रंधिर कुमार के दिल की ये आवाज, हर उस बेटे को समर्पित, जो अपना घर, माबाप, भाई भान, पत्नी और बच्चों से दूर है, नन्यवार